हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you are all good. तो आज के इस लेक्चर में हम आपके लिए लेकर आए हैं फीस माफ़ी के लिए पत्र, यानी application for full fee concession, जो क्लासेस 9th एंड 10th के बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एंड ये हम हिंदी में लेकर आए हैं एंड जो ये हम बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लेकर आए हैं, जिसे एक या दो बार सुनने के बाद आपको ये याद हो जाएगी और आप जब अपने एग्जाम में से लिखेंगे तो आपके काफ़ी अच्छे मार्क्स आएंगे। अक्सर आपके साथ क्या होता है कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं होने के कारण आपके जो मार्क्स हैं इस एप्लीकेशन में कम आते हैं, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है। तो friends, my name is Duggal and you are watching Duggal education. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं आप सभी के लिए। तो सबसे पहले जब आपको ये एप्लीकेशन लिखना है तो आपको अपनी जो आंसर शीट है उसके लेफ्ट हैंड साइड से लिखना है, राइट हैंड साइड पर नहीं लिखना है ये। तो सबसे पहले आपको लिखना है सेवा में, फिर मुख्य अध्यापिका जी, फिर आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है। जैसे यहाँ पर हमने लिखा है क ख ग विद्यालय, तो यहाँ पर आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है। फिर उसके बाद जहाँ हमने शिवालिक विहार दिल्ली लिखा है तो जिस स्टेट में आपका स्कूल है वो आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में आपको जिस दिन आप ये एप्लीकेशन लिखेंगे वो डेट लिखनी है। जैसे हमने लिया है 30 अक्टूबर 2020। उसके बाद विषय लिखना है आपको, तो विषय में आप क्या लिखेंगे, स्कूल की फीस माफ़ी के लिए पत्र। चलिए आगे देखते हैं इसके बाद आपको क्या लिखना है। इसके बाद आपको ये एप्लीकेशन शुरू करनी है, तो सबसे पहले लिखना है लेफ्ट हैंड साइड पर आदरणीय महोदया। उसके बाद आपको अपने प्रिंसिपल को बताना है कि आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं, आप स्कूल की फ़ीस क्यों नहीं दे सकते, आपकी जो मंथली इनकम है आपके फादर की वो कितनी है, आपके परिवार में कितने मेंबर्स हैं और आपकी फ़ीस उनको क्यों माफ़ करनी चाहिए। ये सभी आपको इस एप्लीकेशन में बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके स्कूल के कक्षा 10वीं सी का छात्र हूँ, यानी आप 10th सी के स्टूडेंट हैं अपने स्कूल में। तो यहाँ पर जहाँ पर 10th सी लिखा है तो यहाँ पर आप अपनी 8th 9th 10th जो भी आपकी क्लास है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। और मैं स्कूल फीस का भुगतान करने में असमर्थ हूँ, यानी आप अपनी स्कूल फीस नहीं दे सकते क्योंकि मेरे पिताजी आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर हैं, यानी आपके जो फादर हैं उनकी जो इनकम वाइज यानी फाइनेंशियल कंडीशन है वो ठीक नहीं है। मेरे पिताजी एक छोटी फैक्ट्री में काम करते हैं जिससे उनकी आय बहुत कम होती है। उनकी मासिक आय मात्र 9000 रुपये है, यानी उनकी जो मंथली इनकम है वो सिर्फ 9000 रुपीज़ है। चलिए देखते हैं आगे आपको क्या लिखना है। हम परिवार में कुल 5 सदस्य हैं, यानी आपकी फैमिली में कितने मेंबर हैं, 5 मेंबर हैं। अकॉर्डिंग टू जैसे आप लिखना चाहे वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
जिसमें हमारे परिवार का पालन पोषण मुश्किल से चल पाता है। यानी पाँच सदस्य होने के कारण नौ हज़ार रुपये से हमारी जो फैमिली है उसका पालन पोषण मुश्किल से चल पाता है। इसलिए मेरे पिताजी मेरी स्कूल की फ़ीस का भुगतान करने में असमर्थ हैं, इसलिए वो मेरी स्कूल की फ़ीस नहीं दे सकते। मैं अपनी कक्षा का परिश्रमी छात्र हूँ, यानी आप काफ़ी हार्ड वर्किंग है और मैं हर साल अपनी कक्षा में प्रथम आता हूँ एंड आप हर साल अपनी जो क्लास है उसमें फर्स्ट आते हैं। मुझ में शिक्षा के लिए जुनून है, यानी आप आगे पढ़ना चाहते हैं और शिक्षा लेना चाहते हैं और मैं आगे पढ़ना चाहता हूँ। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपको क्या लिखना है। आगे आपको लिखना है, अंत में आपसे अनुरोध है कि आप मेरी स्कूल की फ़ीस माफ़ करने की कृपा करें। यानी आप अपने प्रिंसिपल को कह रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो आपकी जो फ़ीस है वो माफ़ करें, जिससे कि मैं आगे की पढ़ाई जारी रख सकूँ। यानी अगर वो आपकी फ़ीस माफ़ कर देते हैं तो आप अपनी जो स्टडी है उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे अनुरोध पर विचार करेंगे, यानी आपके जो प्रिंसिपल है वो आपकी जो सिचुएशन है उसको समझेंगे। आपकी इस कृपा के लिए मैं सदा आपका आभारी रहूँगा। एंड अगर आपकी जो प्रिंसिपल है वो आपकी जो फीस है वो माफ़ कर देती है तो आप सदा उनके आभारी रहेंगे। उसके बाद आपको राइट हैंड साइड पर लिखना है, धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य, नाम प्रिंस, कक्षा दसवीं सी। यानी जो नाम आप यहाँ पर अपना देंगे वो लिखना है और अपनी क्लास मेंशन करनी है। ये मोस्ट कॉमन पत्र है जो आप सभी को आना बहुत जरूरी है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। एंड अगर आप अपने कोई सजेशन हमें देना चाहें तो कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस एंड अपनी सजेशन हमें बता सकते हैं। एंड ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल Duggal Education को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। Thank you so much for watching this video. Thank you so much friends, we will meet you in next video. तब तक के लिए गुड बाय।